नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए अडेनियम प्लांट लेकर, और जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने कुछ एक अडेनियम को निकाल रखा है। और आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी कि इस समय आप क्या रिपोर्टिंग कर सकते हैं, जब बारिश की सीजन चल रही हो उस समय क्या अडेनियम रिपोर्ट कर सकते हैं। इसी बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन है दोस्तों इस वीडियो में कि अगर इस समय रिपोर्टिंग यदि आपको करना पड़े तो आप किस तरह का पॉटिंग सॉइल लें, किस तरह का इसका रख रखाव रखें कि आपका अडेनियम बहुत अच्छे से सर्वाइव करे और अच्छे से फ्लावरिंग भी करता रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, यदि हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल वाली बटन होती है दोस्तों उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, मैंने इतने सारे अडेनियम निकाल रखे हैं और अभी मैंने इसलिए निकाला है फ्रेंड्स कि ये छः दिन लगातार बारिश में बहुत ही ज़्यादा इसकी मिट्टी जो थी, सॉइल मीडिया था, वो बहुत ही एकदम गीला हो गया था और मैं थोड़े दिन के लिए बाहर गई थी, इसी में इसका ये हाल हो गया है। और बहुत सारा इस तरह देखिए ये रॉट जैसा हो रहा है, ऐसे पूरी तरह रॉट नहीं हुआ है, लेकिन यदि मैंने छोड़ दिया होता तो ये रॉट होने का चांसेस था। और ये देखिए मेरा काफ़ी हेल्दी ये सब कोडेक्स है, तो मैं आज इस इन्हीं सबको रिपोर्ट करूँगी। लेकिन रिपोर्ट करने से पहले आपको निकाल लेना है, दो तीन दिन के लिए इस तरह सूखने के लिए छोड़ देना है ताकि जो भी इसका मॉइस्चर हो, जो सॉइल मीडिया में लगा हो, वो सारा निकल जाए। और निकालने के बाद आपको इस तरह क्लीन कर लेना है फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने सारे को क्लीन कर लिया है और इस तरह साफ फंगिसाइड लगा के आपको छोड़ देना है एक दिन के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा एडेनियम प्लांट किस तरह से रॉट हो रहा है और पता भी नहीं चल रहा है मुझे। ये देखिए पूरी तरह एक कॉडेक्स इसका है, एकदम टाइट है, आप देखेंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ से गल रहा है। लेकिन जब एक हफ्ते से ज़्यादा प्लांटर में पानी लगातार पड़ता रहे तब आपको ध्यान देकर चेक करना होगा कि कहीं मेरा एडेनियम का कोडेक्स हो या स्टेम हो गल तो नहीं रहा है। तो ये देखिए छोटा सा इस तरह होल तरह का गल रहा था, तो मैं इसको इस तरह गोल करके कट करके निकाल रही हूँ। और बाकी जो अच्छा है ये देखिए अब अच्छा आ गया, वाइट सा आ गया, हल्का सा ग्रीनिश, मतलब ये नीचे ठीक है, ऊपर अभी स्टार्ट ही हुआ था फ्रेंड्स गलना। तो इस तरह एक हफ्ते में मेरे एडेनियम का ये हाल हुआ है फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे जो रोटन पार्ट थे, जो गला हुआ पार्ट था कोडेक्स का, सारा निकाल लिया है। और अब जो नेक्स्ट काम करना है फ्रेंड्स, इसमें है फंगिसाइड का लेप लगाना, यानी फंगिसाइड लगाना और लगा के इसको छोड़ देना है आपको। जब ये पार्ट ड्राई हो जाए, आपको लगे कि ये सूख गया है, तो ही आपको इसको फिर दोबारा रिपोर्ट करना है। इस तरह मैं इसमें पूरे भर के लगा दूंगी साफ और फिर मैं इसको छोड़ दूंगी। जब थोड़ा ड्राई हो जाएगा तभी मैं इसको रिपोर्ट करूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, सारे इस तरह आपको चेक कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अडेनियम को मिट्टी से निकाले हुए दो से तीन दिन हो गए हैं और आपके साथ मैंने शेयर किया था कि साफ़ फंगिसाइड इस तरह लगा के जहाँ भी कटफट है, इस तरह ज़रा सा भी सड़ा गला दिखे तो आपको कट करके हटा देना है और सब में साफ़ फंगिसाइड लगा देना है। ये देखिए थोड़ा ये मेरा सूख गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस तरह थोड़ा सा ड्राई हो जाए तभी आपको रिपोर्ट करना है। तो इस तरह सब मेरा हो गया है फ्रेंड्स। तो अब मैं रिपोर्ट कर रही हूँ। तो बारिश के सीज़न में जब आप रिपोर्ट करते हैं तो पॉटिंग मिक्स किस तरह लेना है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें मैंने सिंपली लिया है फ्रेंड्स फोर्टी परसेंट जो अपना राइस हस्क होता है वो लिया है, धान की भूसी, और थर्टी परसेंट मैंने लिया है नॉर्मल जो कंस्ट्रक्शन में यूज आता है वो सैंड, और थर्टी परसेंट ही मैंने इसमें कंपोस्ट डाला है फ्रेंड्स। कंपोस्ट में मैंने सारा कंपोस्ट मिला के डाला है। मेरा कहने का मतलब है कि होममेड कंपोस्ट और जो लीफ मोड कंपोस्ट होता है और बर्मी कंपोस्ट होता है, तीनों को मिला के मैंने डाला है फ्रेंड थर्टी परसेंट। और साथ में नीम खली डाला है हर एक गमले के हिसाब से दो चम्मच, और फंगिसाइड डाला है। इस तरह मिला के मैंने पॉटिंग मिक्स बना लिया है। और बीच बीच में जो आपको दिख रहे होंगे छोटे छोटे वो खंगर के पीसेस भी मैंने डाल दिए हैं फ्रेंड्स, ताकि बहुत अच्छा वेल ड्रेनेज वाली मिट्टी बने, ताकि लगातार बारिश भी पड़ती रहे तो भी हमारे प्लांट को कोई नुकसान ना हो जाए फ्रेंड्स। इसलिए अभी इस तरह का पॉटिंग मिक्स बनाइएगा तो बहुत ही अच्छा होगा और बहुत न्यूट्रिशन रिच होगा, फ्लावरिंग भी करेगा, हमारा प्लांट बढ़ेगा भी। तो चलिए अब मैं पॉट ले लेती हूँ। और पॉट में मैंने सारा मिट्टी का गमला लिया है फ्रेंड्स। मैंने कोशिश किया है कि सारा मिट्टी का हो, क्योंकि इस समय बारिश के सीज़न में मिट्टी का गमला हो बहुत अच्छे से इसका पानी निकल जाता है, कोई भी पानी गमले में खड़ा नहीं रहता फ्रेंड्स। इसीलिए मैंने लिया है मिट्टी का पॉट। तो संभव हो तो आप मिट्टी का ही रखें, वरना आप प्लास्टिक का भी ले सकते हैं नर्सरी पॉट, जिसमें बहुत सारे होल होते हैं। इस तरह आपको अपने प्लांट को देखते हुए सॉइल मिक्स को भर लेना है और सिंपली आपको इसमें प्लांट को स्टे करना, खड़ा करना है। खड़ा करने के बाद बस साइड से मिट्टी आपको फिल कर देना है। तो मैं सारे को लगा लेती हूँ फ्रेंड्स, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे एडेनियम को लगा लिया है। और इस तरह आपको साइड से ज़रूर पूरे टाइट हाथ से पंच करना है फ्रेंड्स, ताकि कोई भी एयर पॉकेट ना रहे। और अब चलिए इसको मैं एक जगह सबको रख लेती हूँ, फिर मैं बताती हूँ आगे क्या करना है आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, सारे एडेनियम को मैंने रिपोर्ट कर लिया है। जो भी मैंने बाहर निकाला था, जिसके भी पॉट में बहुत ज़्यादा पानी मुझे लग रहा था, सबको रिपोर्ट किया है मैंने, और सारे मिट्टी के गमले में हैं। तो आप भी इस समय रिपोर्ट कर सकते हैं बेझिझक, लेकिन उसी प्लांट का रिपोर्टिंग कीजिएगा फ्रेंड्स जिसमें कि पानी आपका गमले में खड़ा हो रहा हो या पॉट बहुत छोटा हो, उसको आप रिपोर्ट अभी कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना है, रिपोर्टिंग के बाद इसको अभी तुरंत पानी नहीं देना है, नहीं इसको बारिश में छोड़ना है, तो इसका ख्याल रखिएगा। तो पानी आप तभी दीजिएगा रिपोर्टिंग के बाद, कम से कम पाँच दिन इसको यूं ही रहने दीजिएगा। मैं ऐसे ही छोड़ दूंगी, अभी किसी भी तरह का कोई इसमें पानी नहीं करूंगी, न रेन वाटर दूंगी न नॉर्मल पानी दूंगी, कुछ भी अभी नहीं डालना है फ्रेंड्स। पाँच दिन के बाद इसको आप पानी में रख सकते हैं, यानी बारिश हो रही है तो वहाँ रख सकते हैं, या फिर ऊपर से पानी आप ऐड कर सकते हैं। और ध्यान दीजिएगा कि इसको अभी शेडी प्लेस में ही रखना है, सनी लोकेशन में बिल्कुल नहीं रखना है। तो सनलाइट का खास ख्याल रखिएगा कि इस समय यदि सनी लोकेशन में आप इसको रख देंगे तो आपका जो प्लांट है वो मुरझा जाएगा और ख़राब हो जाएगा फ्रेंड्स। तो इस बात का ख्याल रखें। तो इस तरह आप रिपोर्ट अभी बारिश के सीज़न में बेझिझक कर सकते हैं। बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स का डाउट होता है कि क्या बारिश के सीज़न में रिपोर्टिंग कर सकते हैं, तो जी बिल्कुल रिपोर्टिंग कर सकते हैं। देखिए आपके सामने मैंने इतने सारे प्लांट को रिपोर्टिंग किया है और आगे आने वाले वीडियो में मैं इसका अपडेट भी दूंगी कि कोई भी मेरा अडेनियम प्लांट ख़राब नहीं हुआ है और अच्छे से फ्लावरिंग भी करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतनी ही जानकारी थी। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नए प्लांट के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक आप हमारा वीडियो यूं ही देखते रहें और पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वे भी अपने गार्डन में इस तरह खूबसूरत अडेनियम प्लांट को लगा सके और ढेरों फ्लावरिंग पा सके। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।